नमस्कार दोस्तों, मैं हूं दिनेश वोरा, स्वागत है आपका बिंदास बोल में। साउथ इंडिया का पैनोरामा हम पेश कर रहे हैं कि साउथ इंडिया के अंदर अलग अलग राज्यों के अंदर आ, कौन बाजी मारने जा रहा है और हमने अभी तक आपके सामने कर्नाटक की पिक्चर पेश की है अट्ठाईस सीटों की। आ, इस एपिसोड में हम पेश करने जा रहे हैं Telangana की सत्रह सीट, यानी कि यहाँ पर कौन बाजी मारेगा। आंध्र प्रदेश का हिस्सा था एक टाइम में और कुल मिला के बयालीस सीटें थी, लेकिन बटने के बाद में सत्रह सीट Telangana के हिस्से में आई और पच्चीस सीटें जो हैं आंध्र प्रदेश के हिस्से में आई हैं। सत्रह सीटों में क्या होगा, यहाँ पर केसीआर बहुत स्ट्रांग थे पहले, दस साल से उनका राज था विधानसभा में, इसमें कोई शक वाली बात नहीं है। इन सत्रह सीटों में से भारतीय जनता पार्टी के पास दो हज़ार उन्नीस के अंदर चार सीटें थी, कांग्रेस के पास तीन सीटें थी, एआईएमआईएम के पास एक सीट थी और बाकी नौ सीटें बीआरएस यानी कि टीआरएस Telangana राष्ट्र समिति, जो अब भारत राष्ट्र समिति है केसीआर की, उनके पास थी। ऐसा क्या हुआ था दो हज़ार उन्नीस के अंदर कि भारतीय जनता पार्टी को तीन बड़ी कॉन्स्टिट्यूएंसी आदिलाबाद, निजामाबाद और करीमनगर, ये बिल्कुल नॉर्थ के अंदर जो आती है, नॉर्थ Telangana के अंदर, और साथ में साइबराबाद यानी कि जो हैदराबाद की एक कॉन्स्टिट्यूएंसी है, वहां पे दो कॉन्स्टिट्यूएंसी है Lok Sabha की, उनमें से एक में विजय मिला था उनको। कांग्रेस को तीन आ, सीटें मिली थी और बाकी नौ सीटें जो थी खासतौर से बीआरएस को मिली थी और एक सीट एज यूजुअल हैदराबाद की एआईएमआईएम असदुद्दीन ओवैसी की सीट, उनकी हैदराबाद सिटी की सीट, वो उनका फीफडम है, हमेशा वही जीतते हैं, मुस्लिम पॉपुलेशन भी काफी है, उनके चाहने वाले काफी हैं और उन्होंने वहां पर काम भी काफी किया है, तो उनको सपोर्ट तो रहती है। लेकिन जैसे कि हम हमेशा कहते हैं, अगर आप किसी स्टेट को समझना चाहते हैं, स्टेट की ज्योग्राफी को जानना बहुत जरूरी है। कहाँ कहाँ कौन कौन जीता, कैसे जीता और अब क्या हालात होंगे, सत्रह सीट में कौन बाजी मारेगा, जमीन पर क्या पिक्चर है, आइए चलते हैं। लेकिन हाँ, अब वहां पर कांग्रेस की सरकार है रेवंत रेड्डी के नेतृत्व में, जो एक बहुत बड़ा प्लस पॉइंट है। चलिए आते हैं, देखते हैं कि दो हज़ार उन्नीस और दो हज़ार तेईस के कंपैरिजन करते हैं और फिर हम कोशिश करेंगे कि दो हज़ार चौबीस के अंदर किस किस्म की पिक्चर Telangana के अंदर इमर्ज होने जा रही है। चलिए सबसे पहले हम इस चीज को समझने की कोशिश करेंगे जो हमारे सामने ये जो मैप है, अगर इस मैप को आप देखते हैं तो सबसे पहले तेलंग-, Telangana का मैप जो है वो लेफ्ट में है और राइट वाली पिक्चर में Telangana भी है। आप देखेंगे Telangana एक किस्म से छत्तीसगढ़ को भी टच करता है ऊपर से, कर्नाटक को भी नीचे टच, टच करता है, नीचे आंध्र प्रदेश को, और टॉप के अंदर आप पाएंगे महाराष्ट्र को टच करता है और छत्तीसगढ़। लेकिन कई लोग कहते हैं कि वो उड़ीसा को भी टच करता है, लेकिन वो उड़ीसा को टच नहीं करता है एक्चुअली, उससे थोड़ा दूर रह जाता है, मैप के अंदर थोड़ी गलती है यहाँ पर। लेकिन नीचे आंध्र प्रदेश के काफी डिस्ट्रिक्ट्स हैं वो बताए गए हैं। यहाँ पर अगर आप Telangana को देखो तो आप उसको तीन हिस्सों में डिवाइड कर सकते हो। एक टॉप का हिस्सा है जिसे नॉर्थ Telangana कह सकते हैं, एक मिडिल Telangana है, एक साउथ Telangana है। मैं अपने हिसाब से इसको काउंट करके बता रहा हूँ। नॉर्थ में आदिलाबाद, निजामाबाद, करीमनगर ये डिविजन्स हैं और जो सेंट्रल डिविजन्स हैं इसमें वारंगल है, मेडक है, हैदराबाद यानी कि रंगारेड्डी है और साउथ के जो डिविजन्स हैं उसमें खम्माम, नालगोंडा और महबूब नगर है। तो ये एक ब्रॉड एनालिसिस हमारी ओर से है यहाँ पर। अब टोटल मिला के 119 विधानसभा की सीटें हैं और 17 Lok Sabha की सीटें हैं। जो नीचे का हिस्सा है जिसको मैं कहता हूं कि खम्माम, नालगोंडा और महबूब नगर जो डिविजन्स हैं, अगर आप देखेंगे तो यहां पर आपको नीचे आंध्र प्रदेश को जो टचिंग है, अगर राइट के मैप में देखेंगे तो आप पाएंगे खम्माम के साथ जो टचिंग एरियाज हैं आपको पाएंगे east Godavari and west Godavari और साथ में थोड़ा हिस्सा आपको मिलेगा कृष्णा डिस्ट्रिक्ट का भी। उसके आगे आएंगे तो आपको अनंतपुर है यानी कि गुंटूर है, उसके आगे प्रकाशम डिस्ट्रिक्ट है और कुरनूल है। फिर आ, आप पाएंगे नीचे अनंतपुर है और एक क्या कहते हैं चित्तूर है और साथ में एक और डिस्ट्रिक्ट है वहां पे, लेकिन यहाँ पे एक दो डिस्ट्रिक्ट अभी तोड़ दिए गए हैं। श्री सत्य बाबा डिस्ट्रिक्ट भी यहाँ पर, श्री सत्य साई बाबा डिस्ट्रिक्ट भी यहाँ पर अभी आ चुका है। आ, Telangana को समझने के लिए हमें थोड़ा और आगे जाना पड़ेगा और हमको देखना पड़ेगा कि 2019 के इलेक्शन जो थे इनमें कौन जीता था। ऊपर की जो तीन सैफरन सीटें हैं, यानी कि अगर आप देखते हैं कि ये तीनों सीटें जो हैं वो महाराष्ट्र को टच करती हैं, यानी कि करीमनगर को छोड़ दिया जाए तीसरी वाली है, तो सारी की सारी जो दो सीटें हैं ऊपर की टॉप की वो महाराष्ट्र को टच करती हैं, जिसमें एक आदिलाबाद है, उसके बाद नीचे उसकी निजामाबाद है और बिल्कुल अंदर वाली जो सीट है वो करीमनगर की सीट है। इसमें एक सीट और है बीजेपी की जो बिल्कुल नीचे ब्लू कलर के टॉप लेफ्ट में एक हैदराबाद का है एक्चुअली एरिया है, उसको हमने बड़ा करके नहीं दिखाया है। वहां पर दो सीटें हैं, एक एआईएमआईएम की सीट है और एक बीजेपी की वहां पर सीट है। अब इसमें टीआरएस को नाइन सीट्स थी, बयालीस परसेंट वोट थे Lok Sabha में, बीजेपी को चार सीटें थी, उन्नीस दशमलव छह परसेंट वोट थे, कांग्रेस को तीन सीटें थी, जबकि कांग्रेस के वोट जो थे वो बीजेपी के मुकाबले काफी ज्यादा थे। मुझे लगता है यहाँ पर मिस्टेक है, चौबीस दशमलव सात नहीं है, ट्वेंटी नाइन पॉइंट सेवन है, ट्वेंटी एट पॉइंट सेवन है ये। इसमें मैंने शायद चार या पांच परसेंट थोड़ा एक टाइपिंग मिस्टेक है। एआईएमआईएम के टू पॉइंट एट परसेंट वोट है, ये बिल्कुल यहाँ पर हमने सही लिखा है। यहाँ पे यहाँ पर आप पाएंगे कि इसके अंदर जो गुलाबी रंग है वो सारा टीआरएस की सीटों का है, जो आप पाएंगे ब्लू कलर की जो सीटें हैं वो सारी की सारी कांग्रेस की थी। ये ब्लू कलर की सीटों में अगर आप ध्यान से देखेंगे यहाँ पर तो आपको नालगोंडा की जो सीटें हैं, इस डिवीजन की सीटें हैं, वो आपको प्रमुखता से वहां पर मिलेंगी। आ, ये अगर हम 2023 विधानसभा में चलते हैं तो तस्वीर बिल्कुल बदल जाती है। बीजेपी एक किस्म से वाइप आउट होती है और एक सीट जो कि हैदराबाद में उनकी जो गोशा महल की सीट थी, टी राजा की, जो काफी कंट्रोवर्शियल नेता रहे हैं बीजेपी के और कंट्रोवर्शियल स्टेटमेंट देते रहे हैं, उनकी सीट रही है, वो इस बार भी उन्होंने जीती थी।
इसके अलावा एक टॉप की सीट है बिल्कुल शायद जिसपे सात नंबर लिखा हुआ है, ये आदिलाबाद की सीट है, और एक जिसपे एक नंबर टॉप राइट में है सेफ्रन कलर के अंदर, वो कुमारम भीम की सीट है, आसिफाबाद सीट जानी जाती है। नौ और दस नंबर की जिसपे जहां लिखा हुआ है उसको आप पाएंगे, अगर एक्सपेंड करेंगे तो ये सीटें निर्मल डिस्ट्रिक्ट की हैं। एक्चुअली ये आदिला आदिलाबाद सीट की सीट ही है। नीचे ग्यारह नंबर सीट है, ये एक किस्म से कहा जाए तो ग्यारह नंबर सीट जो आती है निजामाबाद के अंदर आती है। एक सीट और भी है निजामाबाद पे, और कामारेड्डी के अंदर जो एक सोलह नंबर सीट है वो उनको मिली है। तो आठ सीटें टोटल मिली और बीजेपी का वोट बैंक करीब करीब अठारह उन्नीस परसेंट से खिसक कर तेरह दशमलव नौ परसेंट पे आया, छह परसेंट की इसमें कमी आई है। कांग्रेस का वोट बैंक जो कि ट्वेंटी नाइन परसेंट के आसपास था, बढ़कर thirty nine point four percent होता है। बीआरएस का जो वोट बैंक था वो करीब बयालीस परसेंट था, घटकर thirty seven point nine percent पे आता है। A I M I M same है, लेकिन बीजेपी का ड्रास्टिक रिडक्शन, बीआरएस का ड्रास्टिक रिडक्शन। एक बात हमेशा मैं कहता था कि जहां सेंट्रल आपका Telangana है वहां पे अभी भी खासतौर से सांगारेड्डी, कामारेड्डी जो एरियाज हैं वहां पर काफी प्रभुत्व है, खासतौर से आ, हमारा बीआरएस का। और नीचे अगर सदर्न Telangana देखा जाए तो वहां पे ऑलमोस्ट कांग्रेस का एक क्लीन स्वीप है, या तो साउथ के अंदर है या जो ईस्टर्न Telangana पूरा जो पड़ता है वहां पर, वो जिसको कि आप कह सकते हो वारंगल भी है और उसके अंदर कुछ और डिस्ट्रिक्ट्स भी पड़ते हैं। आ, अब अगर आगे चले यहाँ पर तो इस नक्शे से आप पता लगा सकते हो कि अगर आप देखेंगे कि वारंगल का पूरा का पूरा डिस्ट्रिक्ट, खम्माम पूरा, नालगोंडा एक सीट को छोड़ के पूरा, महबूब नगर दो सीटों को छोड़कर क्लीन स्वीप है पूरा का पूरा कांग्रेस का यहाँ पर, यानी कि ईस्टर्न सेक्टर और सदर्न सेक्टर जो है वो वहां पर है। इसके अलावा नॉर्थ के अंदर भी आदिलाबाद सीट के अंदर, निजामाबाद और करीमनगर के अंदर भी अच्छी सफलताएं उनकी है। इसके अलावा जो मेंढक की जो सीट आती है लेफ्ट में, अगर आप पाएंगे डिवीजन वहां पे दिया हुआ है, वहां भी आपको अच्छी वो है। और रंगारेड्डी और महबूब नगर जो देखेंगे वहां भी अच्छी सफलता है। इसका मतलब ये हुआ कि जो बीआरएस की सफलताएं हैं वो महबूब नगर डिवीजन में बिल्कुल नीचे की दो सीटें हैं। इसके अलावा आप पाएंगे कि उसमें थोड़ा उसका हिस्सा जो है वो हैदराबाद डिवीजन, रंगारेड्डी डिवीजन, मेंढक का डिवीजन, वारंगल का थोड़ा सा और थोड़ा सा करीमनगर या आप, आप कह सकते हो निजामाबाद का है। अदरवाइज पूरी की पूरी बीआरएस जो है एक तरह से सेंट्रल एरिया को छोड़ दो और टॉप की चार पांच छह सीटों को छोड़ दो जो कि आदिलाबाद में है और निजामाबाद और करीमनगर में है, पूरा खत्म हो गई वहां पे। ये उनके लिए चिंता की बात थी कि पूरा ईस्टर्न फ्लैंक, पूरा इवन वेस्ट के अंदर भी बहुत बड़ी संख्या में जो कि हैदराबाद कर्नाटक है, वहां भी बहुत बड़ी संख्या में कांग्रेस जीती और साउथ पूरा का पूरा उन्होंने वहां पर ऑक्यूपाई किया। अगर हम इसी नक्शे को Telangana को कर्नाटक के साथ अपना आंध्र प्रदेश के साथ टच करके देखें तो हम पाएंगे कि आंध्रा का जो कुछ एरिया उड़ीसा के साथ लगता है उसमें श्रीकाकुलम है, विजयनगरम है, विशाखापत्तनम है, ये मेन है। लेकिन Telangana के नीचे लगते एरिया जो मैंने बताए थे, east Godavari, west Godavari, Vijayawada, Krishna district, Guntur, और थोड़ा सा बीच में प्रकाशम का एरिया भी आता है, लेकिन कुरनूल मेन है उसके अंदर, और थोड़ा नीचे आके तमिलनाडु से मिलते हुए आपको चित्तूर डिस्ट्रिक्ट होगा। चित्तूर डिस्ट्रिक्ट वही है जहां पे तिरुपति का बहुत बड़ा धार्मिक स्थान है चित्तूर में, और यहाँ पे अनंतपुर और कुरनूल भी है और कडप्पा डिस्ट्रिक्ट भी है। ये एरिया जो होता है रायलसीमा का कहलाता है। ये चार जो मेन डिस्ट्रिक्ट हैं पांच, ये कर्नाटक के साथ लगते हैं सारे के सारे, कुरनूल, अनंतपुर, कडप्पा, चित्तूर। इसमें अभी एक दो डिस्ट्रिक्ट तोड़ दिए गए हैं, उसमें श्री सत्य साई बाबा डिस्ट्रिक्ट भी आया, अनंतपुर को और चित्तूर को तोड़ के वहां पर आया है बीच के अंदर। तो ये यहाँ पे कडप्पा का पत्थर भी बहुत निकलता है, तो ये रायलसीमा है। और जो आंध्रा की जो ऊपर की जो बाकी ग्रीन कलर की बेल्ट है उसको कोस्टल बेल्ट कहा जाता है। और Telangana जो है बेसिकली वो आपका नॉर्दर्न आंध्रा पुराना जो था, जो Telangana रीजन कहते हैं, तीन रीजन थे आंध्र प्रदेश के, Telangana रीजन, आंध्रा रीजन और रायलसीमा रीजन। अब आंध्रा के अंदर दो ही डिवीजन है, आंध्रा और रायलसीमा, और Telangana एक अलग स्टेट बनकर इसमें चला गया। अब क्या होने जा रहा है यहाँ पर, क्या पॉसिबिलिटी हो सकती है, चलिए हम आपको बताते हैं। देखिए, कुल मिला के 17 सीट है। मैं एक बात यहाँ पे कंक्लूजरी कहना चाहूंगा कि भारतीय जनता पार्टी का अस्तित्व काफी हद तक मिटा है यहाँ पर। न केवल वोट बैंक कम हुआ है, बल्कि उन्होंने अपनी आदिलाबाद के अंदर और निजामाबाद के अंदर अपनी कॉन्स्टिट्यूएंसीज गंवाई हैं। करीमनगर तो पूरा का पूरा गंवा दिया, क्योंकि पूरा का पूरा वो कांग्रेस के पास चला गया है। आदिलाबाद में अभी भी उनके पास एक सीट है, निजामाबाद में उनके पास दो सीटें हैं। कहीं ना कहीं बीजेपी कमजोर होती नजर आ रही है। इसका मतलब क्या होता है? इसका मतलब ये होता है कि गोशा महल की एक सीट उनको हैदराबाद में मिली है, बाकी जगह भी वहां भी क्या कहते हैं कि बीआरएस जीती है वहां पर, और कुछ में कांग्रेस भी जीती है हैदराबाद के कुछ एरियाज में। इस बार एक चांस हो सकता है कि बीजेपी को शायद एक सीट मिले, एक सीट, पिछली बार चार सीट थी, एक सीट मिले, या अगर बहुत एक्सट्रीम पे हुआ तो दो सीट। मुझे इससे ऊपर चांस लगता नहीं, लेकिन अधिकतर पॉसिबिलिटी ये हो रही है कि यहां पे शायद एक सीट से ऊपर ना मिल पाए। ये मैक्सिमम की बात कर रहा हूं। दूसरी बात, कांग्रेस को कितनी सीटें मिलेंगी? अब यहां पर बीजेपी का प्रभाव तो कम हो गया, तो अब कांग्रेस का हाल क्या है? 17 सीटें हैं। मैं आज की तारीख में ये कहना चाहूंगा, कांग्रेस आराम से 17 में से 10 से 12 सीटें ले जा सकती है। कुल मिला के 17 में से 10 से 12 सीटें, ये पॉसिबिलिटी बिल्कुल स्ट्रांग निकल के आ रही है। और बीआरएस की सीटें 5 से 6, 4, 5, 6 सीटों में वो सिमट के रह जाएगी। बीजेपी एक सीट, अगर बहुत एक्सट्रीम हो गया तो दो सीट। मुझे कोई हैरानी नहीं होगी अगर बीजेपी का Telangana के अंदर शून्य सीटें आए, शून्य। मैं आपको अभी भी कह रहा हूं कि मुझे कोई हैरानी नहीं होगी कि बीजेपी के यहां पर शून्य सीटें आए और 4, 5, 6 सीटें ले दे के बीआरएस की आएंगी, और बाकी करीब करीब 17 में से 10, 11, 12 सीटें जो हैं अभी की जनगणना के हिसाब से वो पूरी की पूरी जो है ये आपको कांग्रेस को मिलने की संभावनाएं बहुत ज्यादा प्रबल है।
तो ये था हमारा आ, साउथ का पार्ट टू, जिसके अंदर हमने कर्नाटक के बाद अभी Telangana भी हमने कवर किया है इस एपिसोड में। फीडबैक दीजिएगा प्रोग्राम कैसे लग रहे हैं आपको, और हम आप तक कोशिश कर रहे हैं कि सही जानकारियां पहुंचाएं, जमीन पर क्या हो रहा है, किसके कितने वोट हैं, कितनी सीटें हैं, कौन-कौन से एरिया में वो जीते हैं, कौन से में हारे हैं, कहां स्वीप किया है। तो उम्मीद है आपको पसंद आया। फीडबैक दीजिएगा प्रोग्राम्स कैसे लग रहे हैं, और साथ ही में बहुत जल्दी मुलाकात होगी नए अंक में आपके साथ। बहुत बहुत धन्यवाद।